दुनिया के सबसे रईस शक्स एलेन मस्क ने जब से ट्विटर टेक ओवर किया है तब ही से वो चर्चाओं में बने हुए हैं एलेन मस्क ने अब तक कई ऐसे फैसले लिये हैं जिसने दुनिया को हैरान कर दिया इतिहास रश्ते हुए मस्क ने ये तक फैसला कर दिया कि जिनको ट्विटर पर ब्लू टिक मिला हुआ है उनको अपने अकाउंट को वेरिफाइड रखने के लिए अब पैसे देने होंगे इतना ही नहीं ट्विटर खरीदते ही मस्क ने कई बड़े पोस्ट पर बैठे लोगों को बाहर का रास्ता दिखा दिया एलन मस्क फिलाल चर्चाओं में थे ही किसी बीच उन्हीं से जुड़ी एक ऐसी खबर सामने आई जिसने हर किसी को हैरान कर दिया खबर थी कि एलन मस्क का ट्विटर अकाउंट हैक हो गया है जाहिर है ट्विटर के मालिक एलन मस्क का ही अकाउंट अगर हैक हो जाएगा तो फिर यहाँ पर मौझूद बाकी यूजर्स के अकाउंट का क्या होगा ये सवाल उठाते होए एलन मस्क की जमकर धज्यां उड़ी उनका मजाक उड़ने लगा हलकि कुछ देर बाद सच्चाई सब के सामने आ गई दरसल मस्क के अकाउंट हैक होने की खबरें उस वक्त फैली जब उनके अकाउंट से भोचपूरी और हिंदी में ट्वीट होने लगे अब जाहिर है एलन मस्क को हिंदी और भोचपूरी तुवाती नहीं है ना ही वो रातो रात दोनों भाशाओं को सीख सकते हैं फिर आखिर ये माजरा क्या था सवाल ये उठा कि एलन मस्क के ट्वीटर हैंडल से आखिर कौन भोजपूरी और हिंदी में ट्वीट कर रहा था खैर फिर जब गौर से देखा गया तो दूद का दूद और पानी का पानी हो गया दरसल ना ही एलन मस्क का अकाउंट हैक हुआ और ना ही उनके अकाउंट से भोजपूरी या हिंदी में कोई ट्वीट किया गया ये सारा कन्फूजन हुआ एक दूसरे ट्वीटर अकाउंट को लेकर जो एलन मस्क के नाम से ही बनाय गया है यूजर की डीपी और कवर पेज भी वही है जो की एलन मस्क ने लगाय हुआ है दिल्चस्प बात ये है कि दोनों ही वेरिफाइड अकाउंट है ऐसे में लोगों को कन्फूजड होना लास्मी था खैर फिर दोनों के फॉलोवर्स देखकर और पुराने ट्वीट्स देखकर सच्चाई सामने आ गई इसके साथी साथ एक सबूत ये भी मिला कि एलन मस्क साल 2009 में ट्वीटर पर आये थे और इस यूजर ने साल 2011 में ट्वीटर जॉइन किया बस इसी कन्फूजन में खबर ये फैल गई कि एलन मस्क आखिर भोशपूरी में क्यों ट्वीट कर रही है क्या उनका अकाउंट हैक हो गया है आपको बता दें ट्वीटर की कमान संभालने के बाद से ही एलन मस्क बेहद चौकाने वाले फैसले ले रही है उन्होंने अपनी कमपनी के करमचारियों को मेल भेज कर बता दिया है कि उन्हें अभी आफिस आने की जरूरत नहीं है उनकी नौकरी रहेगी या नहीं ये भी उनको मेल के जरिये ही बता दिया जाएगा ऐलन मस्क के ताबर तोड फैसले हर किसी को हैरान कर रही है फिलाल तो आप ये बताईए एलन मस्की जुड़ी इस खबर पर आप क्या राय रखते हैं साथ ही ये भी बताईएगा कि जिस तरह सिम्मस काम कर रही है आपके हिसाब से क्या वो ट्विटर को और ज्यादा प्रॉफिटेबल कंपनी बना पाएंगे या फिर उसे घाटे में ले जाएंगे जो भी आपकी राय हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दीजेगा